Jai hind friends, welcome back to my YouTube channel NCC way. मैं मिथिलेश साहू आपका अपने यूट्यूब चैनल NCC WAY में स्वागत करता हूं। अगर आप NCC WAY चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि NCC WAY चैनल पे NCC A certificate, B certificate और सी सर्टिफिकेट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन होता है। और जो सी सर्टिफिकेट होल्डर्स होते हैं उनके लिए स्पेशल एंट्री जो निकाली जाती है उसका भी सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलता है आपको इस चैनल के माध्यम से। और जो स्टूडेंट एनसीसी ज्वाइन करना चाहते हैं, जो स्टूडेंट अभी स्कूल, स्कूल लाइफ में है, अगर वो एनसीसी लेना चाहते हैं तो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है चैनल, क्योंकि एनसीसी ज्वाइन करने के सारा तरीका आपको इस चैनल के माध्यम से पता चल जाएगा। तो आज मैं लेकर आया हूँ बहुत ही सटीक क्वेश्चन आंसर का पूरा सेट। ऐसा क्वेश्चंस लेकर आया हूँ जिसको बी और सी सर्टिफिकेट के एग्ज़ाम में बार बार पूछा गया है। ऐसा क्वेश्चन को मैं एकदम तैयार करके लाया हूँ। तो पढ़ते हैं पहला क्वेश्चन, एनसीसी में ड्रिल का क्या उद्देश्य है। पहला क्वेश्चन है एनसीसी में ड्रिल का क्या उद्देश्य है। तो जानते हैं ड्रिल के प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित होते हैं, कौन कौन से हैं देख पढ़ते हैं। कैडेटों में एकता और अनुशासन की भावना पैदा करना, ये हो गया पहला। दूसरा होता है आत्मविश्वास पैदा करना, और तीसरा होता है कैडेटों में आज्ञाकारिता की गुणवत्ता को पैदा करना। उसके बाद चौथा होता है कैडेटों को, कैडेटों के शरीर एवं दिमाग के तालमेल को सुदृढ़ करना। उसके बाद पांचवा होता है आत्मरक्षा सिखाना व सुव्यवस्थित बनाना। उसके बाद छठवां होता है उचित वस्त्र धारण करने और मिलनसार बन, बनने की प्रवृत्ति पैदा करना। तो एनसीसी में ड्रिल का क्या उद्देश्य है, ये क्वेश्चन बार बार बी और सी सर्टिफिकेट के एग्जाम में पूछा गया है। तो यहाँ पे आपको छः पॉइंट्स दिए गए हैं, तो आपको कम से कम पाँच पॉइंट याद रखना है और एग्जाम में पाँच पॉइंट लिखना है। ये डिस्क्रिप्टिव टाइप में पूछा जाता है इस, इस टाइप के क्वेश्चन। तो प्लीज़ वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, एनसीसी कैडेटों द्वारा की जाने वाली सामाजिक सेवा एवं विभिन्न गतिविधियां कौन सी हैं। क्वेश्चन है कैडेटों, एनसीसी कैडेटों द्वारा की जाने वाली सामाजिक सेवा एवं विभिन्न गतिविधियां कौन सी हैं। तो आंसर में लिखना है आपको वृक्षारोपण एनसीसी कैडेटों द्वारा किया जाता है। सामाजिक सेवा पूछा गया है ना, तो लिखना है वृक्षारोपण, फिर रक्तदान, फिर सामुदायिक कार्य, फिर आपदा राहत। तो ये हो गया एनसीसी कैडेटों द्वारा की जाने वाली समाज, सामाजिक सेवा गतिविधि है। और होता है दूसरा साहसिक गतिविधियाँ। एनसीसी कैडेटों द्वारा किन साहसिक गतिविधियों और प्रतिस्पर्धाओं में भाग लिया जाता है, ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और ये क्वेश्चन सी सर्टिफिकेट के एग्जाम में चार बार पूछा गया है। क्वेश्चन मोस्ट आईएमपी है, तो आपको ये क्वेश्चन याद रखना है। एनसीसी कैडेटों द्वारा किन साहसिक गतिविधियों और प्रतिस्पर्धा में भाग लिया जाता है? तो याद रखना पर्वतारोहण अभियान होता है, फिर होता है ट्रैकिंग अभियान, फिर होता है पैराशूट सेलिंग और पैराकोर्स, और बहुत से होते हैं। आप, आपको जो याद रखना है रख सकते हो। यहाँ पे चार दिया गया है तो आपको कम से कम चार याद रखना है। उसके बाद पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, राइफल के मुख्य पा-, पांच भाग कौन-कौन से होते हैं? तो यहाँ पे कौन से राइफल का ये नहीं पूछा गया है, यहाँ पे सिर्फ बोला गया है कि राइफल के मुख्य पांच भाग कौन-कौन से होते हैं। तो सभी वो, क्या बोलते हैं पार्ट जो होते हैं वो लगभग सभी राइफल में सेम होते हैं, तो कौन-कौन से सब में होते हैं ये लिखना है आपको। तो ट्रिगर सभी गन्स में होते हैं, उसके बाद ट्रिगर गार्ड सभी राइफल में होता है, फिर मजल होता है, बोल्ट होता है, सेफ्टी स्विच होता है और मैगजीन होता है। यहाँ पे ये नहीं बोला गया कि पॉइंट टू टू राइफल का भागों का नाम लिखो करके, तो क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जाता है, याद रखना है आपको, ठीक है। राइफल के मुख्य पांच भाग कौन-कौन से हैं ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको याद रखना है। ट्रिगर लिखना, ट्रिगर गार्ड लिखना, मजल लिखना, बोल्ट लिखना, फिर सेफ्टी स्विच, फिर मैगजीन। तो ये हो गया क्वेश्चन। फिर पढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, मानचित्र अध्ययन में प्रयोग होने वाले तकनीकी शब्द कौन-कौन से होते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और आईएमपी क्वेश्चन भी है। मानचित्र अध्ययन में प्रयोग होने वाले तकनीकी शब्द कौन-कौन से हैं? तो कुछ भी शब्द जो होता है मानचित्र के भाषा में थोड़ा सा अलग बोला जाता है, तो उसको थोड़ा याद रखना। तो कौन-कौन से तकनीकी शब्द है जो मानचित्र अध्ययन में प्रयोग किए जाते हैं? तो पहला होता है दिक्मान, उसके बाद होता है तल चिन्ह। ये सब शब्द पूरा मानचित्र अध्ययन के समय प्रयोग किया जाता है। तो पहला याद रखना है दिक्मान, फिर तल चिन्ह, फिर समुच्च रेखाएँ, ग्रिड रेखाएँ, ग्रिड उत्तर, चुंबकीय उत्तरांतर, फिर मानचित्र त्रिकोण बिंदु। ये क्या है? मानचित्र अध्ययन में प्रयोग होने वाले तकनीकी शब्द होते हैं। ये सारे शब्द हैं, तो आपको ये याद रखना है। उसके बाद पढ़ते हैं फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो लाइक करें, ncc WAY channel को सपोर्ट करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और जो स्कूल फ्रेंड्स होंगे उनके साथ भी शेयर करें ताकि उनको एनसीसी के बारे में थोड़ा जानकारी मिले और वो एनसीसी ज्वाइन करें। और वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में प्लीज़ थोड़ा सा कमेंट करें, आपका एक कमेंट, आपका एक लाइक मेरे लिए मोटिवेशन का काम करता है। तो प्लीज़ चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और पढ़ते हैं अगला क्वेश्चन है, दिक्मान से क्या अभिप्राय है? क्वेश्चन है दिक्मान से क्या अभिप्राय है? तो उत्तर दिशा और दर्शक के बीच बनने वाले कोण को दिक्मान या दिक् कोण कहते हैं। तो दिक्मान क्या है? तो उत्तर दिशा और दर्शक के बीच बनने वाले कोण को दिक्मान या दिक् कोण कहते हैं। दो बिंदुओं को एक सरल रेखा द्वारा मिलाकर उत्तर की ओर बढ़ाने से इसे बनाया जा सकता है। दिक्मान क्या है? दिक्मान से क्या अभिप्राय है बोलेंगे तो आपको लिखना है उत्तर दिशा और दर्शक के बीच बनने वाले कोण को दिक्मान या दिक्कोण कहते हैं। दो बिंदुओं को एक सरल रेखा द्वारा मिलाकर उत्तर की ओर बढ़ाने से इसे बनाया जा सकता है। यह हमेशा घड़ी की सुई की दिशा में अर्थात क्लॉकवाइज बनाया और मापा जाता है। तो दिक्मान क्या है, तो ये याद रखना है आपको, दिक्मान ये होता है। उसके बाद क्वेश्चन दिक्मान से ही बनता है। दूसरा क्वेश्चन, दिक्मान कितने प्रकार के होते हैं? वेरी आईएमपी क्वेश्चन और बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है दिक्मान कितने प्रकार के होते हैं, तो ये आपको एक बार एक बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। तीन प्रकार की उत्तर दिशा के अनुसार यह भी तीन प्रकार के होते हैं। तो उत्तर कितने प्रकार के होते हैं, मैंने अपने पिछला वीडियो में बताया था। अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो पूरा वीडियो लिस्ट चेक करें और पढ़ें। बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कराया जाता है इस चैनल पे आपको एनसीसी से रिलेटेड, और डेली एक नया टॉपिक नया क्वेश्चन आंसर के साथ एक नया वीडियो अपलोडेड मिलता है आपको। तो प्लीज़ चैनल पे चैनल पे अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो चैनल तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर ले। दिक्मान कितने प्रकार के होते हैं, और आ, मैं कुछ पिछले वीडियो में पढ़ाया था उत्तर कितने प्रकार के होते हैं, तो उसी से मिलता जुलता क्वेश्चन है, समझना। दिक्मान तीन प्रकार की सॉरी तीन प्रकार की उत्तर दिशा के अनुसार यह भी तीन प्रकार के होते हैं। देखो अभी बताया था, तीन प्रकार की उत्तर दिशा के अनुसार यह भी तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा? तो असल दिक्मान, उसके बाद ग्रिड दिक्मान, फिर होता है चुंबकीय दिक्मान। इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? ट्रू बियरिंग, फिर ग्रिड बियरिंग और मैग्नेटिक बियरिंग। और जो नॉर्थ होता है, नॉर्थ होता है ना तीन प्रकार का, उसको क्या क्या बोला जाता है? तो ट्रू नॉर्थ, फिर ग्रिड नॉर्थ, फिर मैग्नेटिक नॉर्थ। तो इसी से आपको याद रखना है, उत्तर तीन प्रकार के होते हैं तो दिक्मान भी तीन प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के याद रखना। तीन प्रकार की उत्तर दिशा के अनुसार यह भी तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा? तो असल दिक्मान, ग्रिड दिक्मान, चुंबकीय दिक्मान। और अगर आपको उत्तर के तीन प्रकार नहीं पता तो अभी मैं बता देता हूँ। एक होता है ट्रू नॉर्थ, फिर होता है ग्रिड नॉर्थ और तीसरा होता है मैग्नेटिक नॉर्थ। तो ये याद रखना। और यहाँ पे इंग्लिश में क्या बोलेंगे, दिक्मान को क्या बोलेंगे यहाँ पे? ट्रू बियरिंग, फिर ग्रिड बियरिंग, फिर होता है मैग्नेटिक बियरिंग। ये हो गया दिक्मान कितने प्रकार के होते हैं, तो तीन प्रकार के, कौन कौन सा, तो ये नाम। और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये याद रखना है। पढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, उत्तर दिशा ज्ञात करने की प्रमुख विधियां कौन कौन सी हैं? Very IMP question, IMP question है, आपको याद होना चाहिए। उत्तर दिशा ज्ञात करने की प्रमुख विधियां कौन सी है? परेड के दौरान पीआई स्टाफ द्वारा भी कैडेटों से पूछा जाने वाला क्वेश्चन है ये। और जो फिजिकल दिलाने जाओगे तो वाइवा टाइप्स में भी ये ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, उत्तर दिशा ज्ञात करने की प्रमुख विधियाँ कौन कौन सी है, ऐसा पूछ देते हैं। तो आपको याद रखना, उत्तर दिशा हम लोग सूर्य द्वारा ज्ञात कर सकते हैं, तारों द्वारा ज्ञात कर सकते हैं, और ईदगाह या मस्जिद द्वारा भी जान सकते हैं, और उसके बाद जीपीएस द्वारा भी और कंपास के द्वारा। तो ये हो गया उत्तर दिशा ज्ञात करने की प्रमुख विधियाँ। ये सारा विधियाँ आपको याद होना चाहिए, एक बार में याद होना चाहिए। अगर आपको चीज़ें एक बार में याद नहीं होता तो दो बार पढ़ो, बार बार पढ़ो, क्योंकि आप एग्ज़ाम दिलाओगे, एनसीसी का एग्ज़ाम दिलाओगे और आपको लाना है ए ग्रेड, तो ए ग्रेड लाना है मतलब पढ़ना पड़ेगा।
Please like share video and comments for suggestion. अगर आपका कोई भी सजेशन है वीडियो से रिलेटेड, कोई भी सजेशन आप देना चाहते हो मेरे को, तो प्लीज़ वीडियो के नीचे कमेंट करें। और नेक्स्ट टॉपिक पे कौन सा वीडियो चाहिए ये भी आप कमेंट कर सकते हैं। सपोर्ट ncc WAY channel को प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट करें, क्योंकि मैं भी आपका हेल्प कर रहा हूँ, आप भी मेरा थोड़ा हेल्प करें। आपका एक लाइक मेरे लिए मोटिवेशन का काम करता है। Don't forget for like, please video like करें। पढ़ते हैं फायर ऑर्डर के प्रमुख आदेश कौन से हैं। फायर ऑर्डर के प्रमुख आदेश कौन से हैं, क्वेश्चन है। तो यह सैन्य अधिकारियों द्वारा दिए जाने वाले गोलाबारी संबंधी विभिन्न आदेश होते हैं। तो फायर ऑर्डर का क्या होता है, यह सैन्य अधिकारियों द्वारा दिए जाने वाले गोलाबारी संबंधी विभिन्न आदेश होते हैं। और यह कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के। तो फायर ऑर्डर क्या होता है पूछेंगे तो ये याद रखना, यह सैन्य अधिकारियों द्वारा दिए जाने वाले गोलाबारी संबंधी विभिन्न आदेश होते हैं। फायर ऑर्डर क्या होता है, तो इतना को रट लेना है आपको। यह सैन्य अधिकारियों द्वारा दिए जाने वाले गोलाबारी संबंधी विभिन्न आदेश होते हैं। और ये कितने प्रकार के होते हैं, तो यह तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा, तो योजना आदेश, उसके बाद फायर निर्देश आदेश, उसके बाद होता है फायर नियंत्रण आदेश, और इंग्लिश में बोला जाए तो प्लान ऑर्डर, फिर फायर डायरेक्शन ऑर्डर, फिर होता है फायर कंट्रोल ऑर्डर। अगर आप एनसीसी में ए ग्रेड लाना चाहते हैं तो प्लीज़ मैं जितना भी पढ़ाता हूँ उस ये जो तो, क्या बोलते हैं पॉइंट पॉइंट जो पढ़ाया रहता हूँ इसका इंग्लिश नाम भी लिखा रहता हूँ। क्यों लिखा रहता हूँ, अगर आप हिंदी के साथ साथ इंग्लिश लिखोगे तो चेक करने वाला थोड़ा सा अच्छे से चेक करेंगे और आपको थोड़ा ज़्यादा नंबर देंगे। इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। हिंदी प्लस इंग्लिश अगर लिखते हो आप लोग, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करते, तो चेक करने वाला को खुद समझ आ जाएगा कि बच्चे ने मेहनत किया है, मेहनत से पढ़ाई किया है। और सिर्फ हिंदी याद रख, हिंदी में लिखोगे तो हिंदी तो एकदम आम भाषा है, बट अच्छा होगा कि आप इंग्लिश में भी लिखें। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, ये जनरल नॉलेज से क्वेश्चन आ गया। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है, तो ये आपको कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है इसका। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, stay with ncc way channel, please channel पे बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।